नमस्कार, मैं हूं निशा और आप देख रहे हैं S M news. आज हम बात कर रहे हैं माता ramabai के बारे में। आप सभी माता ramabai के बारे में जानते होंगे। माता ramabai bhimrao ambedkar की पत्नी थी। जिस तरह भीमराव अंबेडकर ने अपना सारा जीवन समाज के लिए व्यतीत कर दिया, उसी प्रकार माता ramabai ने भी अपना सारा जीवन भीमराव अंबेडकर के साथ व्यतीत कर दिया। आज हम उन्हीं के बारे में आपको बताने जा रहे हैं। माता ramabai का जन्म सात फरवरी अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था। वह एक गरीब परिवार से थी। उनके पिता का नाम भिक्खू धोत्रे व माता का नाम रुक्मणी था। उनकी तीन बहनें व एक भाई शंकर था। उनके पिता दाभोल बंदर में मछली ले जाने का काम करते थे। वह उनके पिता के छाती में दर्द भी रहता था। कुछ दिनों बाद ही उनकी माता का निधन हो गया। माता ramabai जब छोटी थी तो उनके माता का जाने का उन पर गहरा असर पड़ा था। भाई शंकर और बहन गौरा भी उस समय छोटी ही थी कि कुछ दिनों बाद उनके पिता का भी निधन हो गया था। उस समय वह तीनों बहन भाई बहुत छोटे थे। तभी माता ramabai के मामा और चाचा उन बच्चों को लेकर मुंबई रहने आ गए। वहीं पर सूबेदार रामजी अंबेडकर अपने पुत्र अंबेडकर के लिए वधू की तलाश कर रहे थे। वहीं उन्हें माता ramabai के बारे में पता चला और वह उन्हें देखने के लिए चले गए। रामजी अंबेडकर को माता ramabai पसंद आई और उन्होंने माता ramabai की अपने पुत्र भीमराव अंबेडकर से शादी करने का फैसला किया। विवाह की तारीख सुनिश्चित की गई और अप्रैल उन्नीस सौ छह में माता ramabai की शादी भीमराव अंबेडकर के साथ हो गई। विवाह के समय माता ramabai की उम्र महज नौ वर्ष थी और भीमराव अंबेडकर की उम्र चौदह वर्ष थी। उस समय भीमराव अंबेडकर अंग्रेजी की पांचवी कक्षा में पढ़ रहे थे। सत्ताईस मई उन्नीस सौ पैंतीस को माता ramabai का निधन हो गया था।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।